सम्विदा स्वास्त कर्मियों को जेल भेजने पर यूवा कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जॉक्टर विकरान भूरिया ने आपत्ती जताते हुए कहा कि क्या ये गांधी का देश नहीं बचा अब गोड से वादियों के राज में अपने अधिकार के लिए आवाद उठा करोना योद्धाओं को भी जेल भीजा जा रहा है कितने शर्म की बात है पूरिया ने कहा मैं सम्विदा स्वास्त कर्मियों के साथ खड़ा हूं जागो आज इनके साथ नाइंसाफी हो रही है ये कल आपके साथ भी हो सकता है यूवा कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष कि लेब बात रखने का अधिकार है लेकिन जब अपनी बात रखने के लिए और दो सुत्री मांग रखने के लिए संविदा स्वास्त कर्मी काफी धिनों से हर्ताल पर थे उसके बाद भी सरकार के कान जू नहीं रेंग रही और जब उन्होंने अपनी मांग प्रभूराम च लोगों की जान बचाई और स्वास्य व्यवस्ता को दुरुस्त किया और आज उनी को रोना योद्धाओं को जेल भीजा जा रहा है हमारे बहुत सारे संवीदा स्वास कर्मी भाईयों को आज गिर्फतार करकर जेल भीजा गया है यह चौकाने वाली खबर है कि जिस देश में हम रहते हैं महात्मा गांदी जी का देश है और अगर कोई अच्छ साथ से अपना विरौत प्रदर्शन करना चाहता है अपना आवाज उठाना चाहता तमीज नहीं थी या समयम नहीं था कि उनकी बात वो सुन सकें और उन सब को रसी बान कर थाने लाया गया उसके बाद जेल भीज दिया गया ये एक बहुत शर्णाख बात है क्योंकि ये वही लोग हैं जो कोरोना के समय जबदस अपनी जान पर खेल कर लोगों की जाने और मैं अपने सभी स्वासकर्मी सुमविदा स्वासकर्मी भाईयों भेनों को ये बोलना चाहूंगा कि आप अकेले नहीं हैं हम सब आपके साथ हैं और पूरी ताकस से आकरी तक आपकी लड़ाई में हम शामिल हैं वो खबरें जो आपके काम की हैं वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विशलेश हम करते हैं सट्यका अनवेशा दखल नियूज आपके ख़ते आप देख रहे हैं दखल नियूज